आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी सुपर टेस्टी undhiyu की रेसिपी, जो सूरत की फेमस है और विंटर में बनती है, सारी सब्जियों से बनती है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। और मैंने एक ट्रिक से बनाई है जिससे हमारी सब्ज़ी आसान बन जाती है। तो चलो तब हम स्टार्ट करते हैं। पहले तो हमारी सारी वेजिस को ले लेंगे, जैसे है प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, रतालू है, बैंगन को लिया है, आलू लिया है और शकरकंद को लिया है और सुरती पापड़ी, थोड़े से तुवेर दाने, हरा लहसुन और हरा धनिया को लिया है। ये सारी वेजिस को लेंगे। आप चाहे तो और भी वेजिस का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमने इतनी ही ली है। तो अब पहले तो हम एक कढ़ाई में तेल को गरम करेंगे। तेल गरम हो जाएगा तो उसमें हमारे रतालू, शकरकंद, आलू और बैंगन को डाल देंगे और थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। इसको हम दो से तीन मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे तेल में। दो से तीन मिनट बाद आप देख सकते हो कलर भी चेंज हो गया है हमारी सब्जी का। बस तो इसको एक बाउल में निकाल लेंगे और उसी तेल में हम हमारे मसाले को पकाएंगे, इसलिए हम पहले से ही ज़्यादा तेल डाल देंगे। तेल हमारा गर्म ही है पहले से, तो इसमें हम जीरे को डाल देंगे। जीरा डालने के बाद इसमें हम एक कटी हुई प्याज को डाल देंगे। अच्छे से चॉप कर लिए है छोटे पीसेस में। प्याज को भी हम डाल देंगे अच्छे से और इसको हम हल्का सा सुनहरी होने तक फ्राई करेंगे। ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे जिससे हमारी सब्ज़ी काली पड़ जाएगी, इसलिए हल्का सा ही फ्राई करेंगे। और उसके बाद इसमें हम एक चम्मच जितना अदरक लहसुन को मिलाएंगे और साथ में टमाटर भी डाल देंगे। एक टमाटर को लिया है मैंने चॉप करके, इसको भी हम अच्छे से पकाएंगे हमारे प्याज में। आप देख सकते हो मैंने प्याज को हल्की सी ही फ्राई करी है। और उसके बाद इसमें हम हल्दी पाउडर को मिलाएंगे। अब इसमें हम एक चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर को मिलाऊंगी। मैंने अपने टेस्ट के हिसाब से डाला है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो। और उसके बाद नमक को भी डाल देंगे, नमक भी अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। और सारे मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे हमारे ऑयल में। और इसको हमारे टमाटर गलने तक वहाँ तक पकाएंगे जिससे अच्छे से गल जाए टमाटर। टमाटर हमारे अच्छे से गल गए हैं तो इसमें हम आधी कटोरी जितनी तुवेर के दाने को डालेंगे और साथ में हमारी पापड़ी को भी डाल देंगे। विंटर में आती है पापड़ी, बहुत अच्छी लगती है। अब इसमें हम तीन हरी मिर्च को डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें हम मेथी के गोटे भी डाल सकते हैं मुठिया बनाकर, लेकिन मैंने इसको सिंपल ही बनाया है। अब इसको हम ढककर पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे और आँच को हम धीमे ही रखेंगे।
पाँच मिनट बाद हम इसको खोलेंगे। आप देख सकते हो पापड़ी हमारे को देखने में ही कच्ची लग रही है। इसको और पकाएंगे। हमारी ग्रेवी तो बिल्कुल अच्छी हो गई है। इसमें पानी का यूज़ नहीं करना है, बस टमाटर के ही पानी में इसको हम पकाएंगे अच्छे से। अब इसमें हम बैंगन, आलू और रतालू को जो फ्राई करके रखे थे इसमें उसको भी डाल देंगे और साथ में हम ढककर वापस से पाँच मिनट तक पकाएंगे। पाँच मिनट बाद आप देख सकते हो बिल्कुल रेडी है। दिखने में ही आपको लग रहा है कि पक गए और इसको हमें ड्राई ही रखना है, पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। नॉनस्टिक में पकाओगे आप तो पानी बिल्कुल नहीं लगेगा। आप देख सकते हो पापड़ी भी अच्छे से हमारी पक गई है, तो बिल्कुल रेडी है हमारा undhiyu. अब इस पे हम हरे लहसुन को डालेंगे और साथ में हम हरा, हमारे हरे धनिए को भी डाल देंगे, अच्छे से हम डालेंगे। और इसके बाद मैंने खसखस ली है वो डाल दूँगी और साथ में हम तिल को भी डाल देंगे, जिससे टेस्ट और बढ़ जाता है हमारी सब्जी का और बहुत टेस्टी लगती है undhiyu खाने में। आप चाहे तो इसमें मेथी के मुठिए बनाकर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसको सिंपल ही बनाया है। तो ज़रूर ट्राई करना अपने घर पर। बस इसको एक बार ऐसे हिला देंगे और गैस को हम बंद कर देंगे। तो लीजिए तैयार है हमारा undhiyu पककर। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, जिससे आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी और अपने घर पर ज़रूर।